अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Nimbu Ka AcharNimbu Ka Achar। इसके लिए 25 लीमू लिए हुए, इसे साफ़ धो के रखा हुआ है और इसे कपड़े से साफ़ पोंछ के लिया हुआ है। अभी इसके हम पीस करेंगे, इसके चार पीस करेंगे हम, ज़्यादा छोटे नहीं करना है क्योंकि हम ये पका के बनाने वाले, नहीं तो ये बहुत छोटे छोटे पीस होंगे, थोड़े बड़े रहते हैं तो अच्छे रहते हैं। ये अचार बनाना बहुत आसान है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। इसी तरीके से हम सारे लीमू कट कर देंगे। यहाँ पे लीमू कट करके रेडी हो गए। अभी इसमें हम नमक डालेंगे टू टेबल स्पून और वन टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। नमक का इस्तेमाल हम ज़्यादा करेंगे, अचार बना रहे हैं और ये अचार जो है हमारा एक साल तक बिना फ्रिज के रहता है, ख़राब नहीं होता है। इसे इस तरीके से अच्छे से मिक्स करना है। चौबीस घंटे के लिए हम इसे ढक के रख देंगे और इसे प्लास्टिक या स्टील के बर्तन में रखना है, जर्मन के बर्तन में नहीं रखना है। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हमने एक से दो बार इसी तरीके से मिक्स किया हुआ था। यहाँ पे हमने एक बर्तन लिया हुआ है, इसमें तीन सौ एम एल विनीगर लिया हुआ है और पाँच सौ ग्राम शक्कर ली हुई है, यानी आधा किलो शक्कर ली हुई है। अभी इसकी हम चाशनी तैयार करेंगे। फास्ट आंच पे रख के यहाँ पे एक तार वाली चाशनी अच्छे से तैयार हो गई है। अभी ये मसाले के साथ हम लीमू डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको उबाल आने तक हम फास्ट आंच पे रखेंगे और अचार बनाते वक्त ध्यान रहे इसका बर्तन जो है वो बड़ा रहना चाहिए, क्योंकि लीमू पानी छोड़ते हैं तो ये बहुत ऊपर तक आता है। छोटा बर्तन लेंगे तो सारा जो इसका रस है वो बाहर निकल जाएगा। अभी इसे हम एकदम कम आंच पे रखेंगे। देखो ये अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया है। पंद्रह मिनट तक इस तरीके से हमने इसको कम आंच पे पकाया हुआ है। पंद्रह मिनट बाद इसमें हम वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे सिर्फ दो मिनट तक पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये काला हो जाएगा। यहाँ पे दो मिनट हो गए, हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पे ठंडा हो गया, देखो इसका कलर कितना अच्छा है और ये गाढ़ा भी हो गया है ठंडा होने के बाद। अभी इसे हम एक अच्छी कांच की बोतल में भर के रख देंगे, ये ख़राब नहीं होगा। देखो कितना अच्छे से बनाए, आप लोग भी बनाएं, आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.